देखे चीन बेहद परेशान है और अब अमारिका की टेंशन दो गुना यहाँ पर ज्यादा हो गई है क्योंकि एरान ने अपनी पूरी ड्रोन फोर्स यूध के लिए तैयार कर दी इरान अगले 24 घंटे में एक ऐसा खतरनाक जोरदार हमला कर सकता है जिसका सबसे बड़ा टारगेट इसरेल है लेकिन इस बीच इरान ने एक वीडियो भी जारी किया और इस वीडियो को जारी करके बाइडन को बहुत बड़ा सदमा दे दिया ने अगले 24 घंटे में। ये ड्रोन के लॉंच होने का विडियो ये ड्रोन से धमाकूं का विडियो ये तस्फीरें इरान को बहुत जोश दिलाती है और ये ही वज़ा है कि उसने अमेरिका को एक विडियो दिखा कर ऐसा शौक दिया है जिसकी चर्चा पूरी दुनिया में हो रही है ये है अमेरिका का सबसे खतरनाख डेस्ट्रॉयर जो पर्शियन गल्फ से गुजर रहा है याणि फारस की खाड़ी इसे एरान अपना इलाखा मानता है लेकिन खबर ये नहीं चौकाने वाली बात है कि अमेरिका के इस डेस्ट्रॉयर का विडियो जो रिकॉर्ड कर रहा है वो एरान का एक अटैक ड्रोन है इस वीडियो में इरान के ड्रोन ने अमेरिका के इस जहाज को टागट पर लिया हुआ है और यही बात बाइडन को डराने लगी है इरान इस वक्त बहुत ज्यादा अक्रमक हो चुका है वो अमेरिका को बहुत गड़ा सबक सिखाना चाहता है इरान बार बार कह रहा है कि जर्णल कासिम सुलिमानी की हत्या का बदला अब तक पूरा नहीं हुआ है और अब उसने ड्रोन वाली पावर दिखाकर ये बहुत ही खतरनाक मेसेज अमेरिका तब पहुँचा दिया है इरान ने अपनी ड्रोन पावर दिखाने के लिए एक बड़ा युद्धध भियास किया है इस युद्धध भियास में तोसों से ज्यादा ड्रोन लॉंच किये गए जो उसने خط बनाए हैं जिन ड्रोन को इस यद्धधध भियास में शामिल किया गया उन में चामरूश, यासिर, सादिक, पेलिकन, कमान, यजनदान और मुहाजिट ड्रोन है इन ड्रोन के जरीए एरान ने अमेरिका और इसराइल दोनों को बता दिया है कि छिडोगे तो छोड़ेंगे नहीं, पूरी तरह बर्बाद कर देंगे इरान की ड्रोन टेकनॉलजी बहुत आगे पहुँच चुकी है ये युक्रेन की युद्ध में रूस की मदद कर रही है तो यमन के अलावा सीरिया और अब लिबनान में हिजबुला भी इरान की ड्रोन पावर का इस्तमाल कर रहे है लेकिन जब से अमेरिका की वार्शिप के उपर एरान की ड्रोन मंडराता हुआ दिखाया गया है बाइडर और उनके दोस्तों में गज़त की तहशत पहल गई है क्योंकि सब बाइडर से सवाल कर रहे हैं कि इरान का अटैक ड्रोन उनके जंगी जहाज के उपर उड़ता रहा उसके बहुत करीब आ गया और उसे टागट पर भी ले लिया लेकिन अमेरिका की नौसेना को इसकी खबर तक नहीं हुई आखिर ऐसी ड्रोन पावर से अमेरिका कैसे निपटेगा क्योंकि इरान ने ये ड्रोन जारी करके साबित कर दिया है कि उसकी ड्रोन पावर तो अमेरिका को ही निपटा सकती है किसी भी वार्शिप के लिए ये बहुत ही शर्मिंदगी ही नहीं बेज़जती वाली बात है कि दुश्मन का ड्रोन उसके उपर मंडराए और उसे खबर तक नहोगी अमेरिका का आरलेट बर्ग जाहास दुनिया की सबसे बेहतर एर डिफेंस और मेजाईल डिफेंस हत्यारों से लेस है अमेरिका के पास ऐसे उनहत्तर जाहास है ये वार्शिप ऐसे रेडार से लेस है जो सैक्लों किलमेटर दूर से आस्मानी टागेट को खत्म कर सकते है इसमें लगा एर डिफेंस सिस्टम भी दुनिया के किसी भी वार्शिप के एर डिफेंस से बेहतर माना जाता है और ज्यादा सटीक माना जाता है इसकी फायर पावर ऐसी है कि ये अकेला वार्शिप पूरी एरान की नेवी को खत्म कर सकता है लेकिन इसी जंगी जहाज के उपर अपना ड्रोन मंडराक एरान ने अमेरिका का आत्म लुश्वास किसी चीशे की तरहा चकना चूर कर दिया है अब एरान क्या आसपास तेनात होने वाला अमेरिका का पूरा बेड़ा खत्रा महसूस कर रहा है एरान ने खुद को एक जोन सुपर पावर के रूप में पेश कर दिया है और उसके टागेट पर इस वक्त दो देश पहला है अमेरिका और दूसरा है इस्राइल इरान की फूर्स इस वक्त बहुत ज्यादा एक्टिव है फारस की खाड़ी से लेकर अरब सागर तक जितना भी इलाका है यहां इरान का खासा दबदबा रहता है और यहां पर अक्सर आने वाले अमेरिका के समुत्री बेड़े को भी इरान बहुत बड़ी चेताबनी दे रहा है इरान की ड्रोन एक्सिसाइज में हर दाउट परक लिया गया है पहला ड्रोन है अबाबेल 3 जो रन्वे से टेक आफ करता है वो पूरे स्ट्रेट आफ हार्मूस पर नज़र रखता है ये इरान की ड्रोन पावर का बहुत भरोसे मन निगहवान माना जाता है दूसरा ड्रोन है आरिश टू जो एक स्टैंड पर रॉकेट बूस्टर की मदद से टेक आफ करता है वो नज़दी की पहाड़ पर दुश्मन के एक अड़े को टागेट करता है तीसरा ड्रोन ये है अबबील टू जो एक नेवल शिप से लॉंच किया जाता है और फिर इसका टागेट बनता है एक टापू और उसके करीब खड़ा दुश्मन का जहास ये एक नेवल शिप की डमी है और इसी पर जाकर अबबील टू बहुती सटी खमला करता है इस तरहा इरान ने अपने तमाम हथियार आजमाने शुरू कर दिये हैं इरान की रणनीती शुरू से ही आफ्रमक रही है ऐसे ट्रेलर रिलीज करके इरान बताता रहता है कि पश्चमेशिया में उसको चैलेंज किया गया तो नतीज़ा बहुत बुरा होगा इरान के ड्रोन बहुत खतरनाक हैं ये पूरी दुनिया मान चुकी है युकरेन में इरान के शाहिद 136 ड्रोन ने बड़ा कहर मचाया है युकरेन के बिजली घरों पर रूस ने इरान के ड्रोन से ही हमले की और उनको इतना नुकसान पहुँचाया कि 50 प्रतीशत युकरेन अंधिरे में डूप गया और अब यही फायर पावर लेकर इरान खाड़ी देशों में बड़ी पावर बन चुका है सवाल है कि इतनी बड़ी ड्रोन पावर बन कर इरान क्या करना चाहता है इरान के आसपास अमेरिकी सेना के कई मिलिटरी बेस है और इन में कुल 40,000 से ज्यादा अमेरिकी सेनी तैनात है इरान की वार्निंग है कि अमेरिका खाड़ी देशों से अपना बुरिया बिस्तर समेट कर भाग जाए नहीं तो वो उसे भागने पर मजबूर कर देगा इरान अमेरिका को अपना सबसे बड़ा दुश्मन मानता है और ड्रोन पावरिंग रेंज और साथ में उससे होने वाले धमागिक ताकत दिखाकर इरान ने खाड़ी देशों में अमेरिका के हर मिलिटरी बेस को अपने टागट पर ले लिया है अमारिका और इरान के बीच में तनाव लंबे वक्त से है कई अर्सू से है लेकिन यहाँ पर यह समझना बेहत जरूरी है कि आखिर इरान सीधे सीधे तोड़ पर अमारिका को चुनोती क्यों नहीं देता दरसल कुवेत में अमारिका के 10 सेने अड़े हैं तमाम गल्फ कंट्रीज में जहां जहां पर सेन अड़े हैं अमारिका के वह हम आपको बता रहे हैं सबसे पहले इसमें आता है कुवेत कुवेत में 13,000 सेनिक तैनाथ हैं अमारिका के और यहाँ पर देखिए सेनिकू की आबादी कितनी है 13,000 जो कि अमारीकी सैनिक और बहरीन में अमारीका ने 12,000 अड़े बनाये हुए हैं और यहां सैनिकू की जो संख्या है वो 3,700 के करीब है और इसी वज़ा से यहां पर कई फौजी अमारीका के तैनाथ है वहीं साओधी अरब की ओर आगे बढ़ते हैं और अमारीका के 10 मिलेटरी बेस यहां पर है साओधी अरब में और यहां पर सैनिकू की अगर संख्या की बात की जाए तो यहां पर अमारीकी सैनिक 3,000 हैं तो आप देख सकते हैं कुवेत, बहरीन और साओधी अरब अमारीका का सबसे बड़ा मिलेटरी बेस है और यहां पर 13,000 अमेरीकी सैनिक रखे गए हैं यह वो देश हैं जहां से इरान बहुत जादा करीब है और यहां अमारीकी सैना का होना उसके लिए खत्रा बन जाता है यही वज़ा है कि एरान अब अमेरिका को इस इलाके में परदाश नहीं करना चाहता है क्योंकि उससे लगता है कि अमेरिका इन्ही अड्डों से उस पर नज़र रखता है और यही सिब वो कभी भी एरान के न्यूक्लियर अड्डों पर हमला कर सकता है ऐसा इसलिए क्योंकि खाड़ी देशों में अमेरिका की जितने भी अड़े हैं वहाँ उसके बहुत ही खतरनाख हत्या तैनाथ रहते हैं यहां अमेरिका का F-16 भी है, F-15 भी है, F-18 भी तैनाथ है और मौके मौके पर F-22 और F-35 जैसे स्टेल्थ फाइटर भी अमेरिका यहां तैनाथ करता रहता है इसमें एरान के लिए सबसे बड़ा खतरा है कतर का अलुदैद एर बेस जो पूरे पश्रिम एशिया में अमेरिका का सबसे बड़ा मिलिटरी बेस है यहां अमेरिका के अलावा ब्रिटन की रॉयल एर फोर्स भी तैनाथ है दोनों देशों के यहां करीब डिर्सो फाइटर जैट और बाकी विमान और ड्रोन तैनाथ रहते हैं यहीं से अमेरिका पूरे पश्रिम एशिया पर नज़र रखता है इरान ने अब अमेरिका को खुल लम खुला वार्निंग देनी शुर कर दी है और इस बार अमेरिका इरान की धंकियों को हलके में नहीं ले सकता अमेरिका के डिस्ट्रॉयर के ऊपर अपना अटैक ड्रोन बंडराक इरान ने इक तरह से बाइडन को युद का नोटिस दे दिया है